बहुजन समाज को प्यार करते हैं, मनीशा वालमी की भेन की आवाज उठाना चाहते हैं, आपके लेफ्ट साइड में सेयर का बटन है, कैसे बूल जाएं भई, हमाम में सारे नंगे हुए बैठे हैं, कैसे बूल जाएं, योगी आदित्य ना तो सबसे बड़ा गुंडा है करो का दर्द क्या जानेगा, अरे तू बहन का दर्द क्या जानेगा, बाबा की सरकार, बबेरे की सरकार, निश्क के आदमी, नकारा आदमी, बिना बहन का भाई, बिना मा का बेटा, तू क्या समालेगा यूपी के सासन को, हातरस पे लगातार बना हुआ हूँ योगी आदितेनात उत्तर परदेश के मुख्य मंत्री तेरी जगह मठ में बैठने की है तेरी जगह मंदिर में बैठने की है भारत का सबसे बड़ा राज्य उत्तर परदेश उत्तर परदेश के सासन को समभलना तेरे बस की बात नहीं है ना तेरी मा है ना तेरी पहन है तु मागसनल मीडिया इंटरनेशनल मीडिया आवाज उठा रहा है ना तो ये मत समझना कि ये आप के लिए इमानदार हो गया है दलित समाज, पूरा बहुजन समाज, बालमी की दानक चमार, कितने भी हैं ये मत समझना कि ये नेशनल मीडिया इंटरनेशनल मीडिया आपका अपना हो गया चंद पैसे मिलेंगे, खाने को बोटी मिलेगी, ये एकदम से सारी ख़बरों को बन करतेगी पुराणा एक्सपरियंस है अपना, जानता हूँ इनकी उकात को सोशल मीडिया से जितनी जादा हो सके उतनी जादा आवाज उठाएं आपके लेफ्ट साइड में शेयर का बटन है, इस पर किलिक करें और आपके राइट साइड में शेयर टू गुरूप का ओप्शन आएगा सारे गुरूपों में शेयर करो अपनी बात रखूंगा दो, चार, दस गुरूपों में शेयर करो फिर अपनी बात रखूंगा 14 सितंबर को हमारी बहन के साथ हमारी बेटी के साथ बलातकार हुआ हातरस का परसासन तस से मस नहीं हुआ लगातार आवाज उठा रहा हूँ आप सभी देख रहे हैं लगातार हूँ लेकिन भाई आप भी जानते हो हमाँ में सारे नंगे हैं नरेंदर मोदी की तो कोई ओकात ही नहीं है जैसे ओकात 131 दलित संसदों की खतम हो चुकी है सभी दलित विधायबों की ओकात खतम हो चुकी है और सबसे बड़ा महामहीम मोहत है बहुत सम्मान करता हूँ महामहीम का भारत के पर्थम नागरिक हैं महामहीम साब का बहुत सम्मान करता हूँ पद का सम्मान करता हूँ समीधान की रक्षा करने की जिम्मेदारी ही महमाहीम के उपर होती है देश का राष्टपती खामोस है भई गुलाम है गुलाम गुलाम है तो कुत्ते तो राज करेंगे न तभी तो यो कुत्ते राज कर रहे हैं योगी आदित्यनात की क्या उकात क्या उकात जो हमारी भेन को न्याएना दिला पाए सबसे बड़ी बात है लगातार आवाज उठा रहो भाई शेयर करो पहले ही बोला है पहले ही बोला है आपके भाईया जी नवाब सत्पालतवर ने आपके लेफ्ट साइड में शेयर का उप्शन बना हुए शेयर के बटन पे किलिक मारो राइट साइड में सेयर टू गुरुप का उप्शन आएगा सेयर टू गुरुप पे किलिक करो सारे गुरुप खुल जाएंगे आपके सामने एक एक करके बारी बारी से सारे गुरुपों में शेयर कर दो यह पूरे तरह से दोसी हैं लेकिन हम कैसे भूल जाएं भाई हमाम में सारे नंगे हुए बैठे हैं कैसे भूल जाएं योगी आदित्य ना तो सबसे बड़ा गुंड़ा है भाई योगी आदित्य ना थे तो सबसे बड़ा गुंड़ा है इस वीडियो को वाईरल करो पता लगना चाहिए और भाई अगर किसी को कोई शक हो ना तो मेरी 24 तारीक की 24 सितंबर की इसी पेज पर हातरस के DM से HDM से और CO से वहां के पूरा वारता लाप उठा करकर सुन लीजिएग आपको पता चल जाएगा कितनी बड़ी दानले बाजी हुई है चाहे दिल्ली में चाहे पूरे देश में कितनी ही बड़ी ड्रामे बाजी हो रही हो मुझे उससे मतलब नहीं है मुझे अपनी बेटी से मतलब है मुझे अपनी बहन से मतलब है जब मैं उस बहन से मिला ना हस आपका दिल जो है पसी जूठेगा रुदन होगा आपकी दिल में क्रोध होगा आपके जहन में शेयर करो इस वीडियो को सबको बताओ बताना बहुत जरूरी है जितने साथ ही जुड रहे हैं सुनने से कुछ नहीं होगा वह अगर बह। जब अलीगड की अस्पताल में मैं अपनी बहन से मिला न, उसकी जुबान से बोला नहीं जा रहा था उसकी जीब को उन कुतों ने, उन दरींदों ने, उन बलातकारियों ने, अपने दातों से कुचला है तब उसकी जीब काटी गई है, रीड की हड़ी मैंने खुद देखी अपनी बहन की, तोड़ रखी थी सरीर से उसके पलटा नहीं जा रहा था, करवटे नहीं ली जा रही थी बड़ी मुश्किल से, अपनी बहन को मैंने धाडस बंदाया, अपनी बहन को मैंने होसला बंदाया और जब मैंने महसूस किया इस दर्द को, पूरे देश को बताया 24 सितंबर को हातरस कलेक्ट रेट पर, परदशन का एलांद किया गया, परदशन किया गया DM की ओकार भीम सेना परमुख नवाब सत्पाल तवर के सामने आ सके सामने नहीं आया SDM को भेजा महां के CEO को भेजा DM सामने से निकल गया 24 तारिक की वीडियो उठा करके देख लिजे इसी पेज पर सामने से निकल गया ये DM बात करने की तवजू नहीं रखी अब हम बहन की लास की जो बोली लगा रहे हैं न ये लोग बहन की जान की भीख मांग रहे थे इनके सामने हातरस कलेक्टरेट के सामने खड़े हो करके उस समय DM ने हमारी भीख को भी नजर अंदाज कर दिया नयाय की आवाज पुरा देश उठा रहा है आज मैं फकर मैसूस करता हूँ अपने भहुजन समाज पर जितने साथ ही मेरे साथ जुड़ रहे हैं न एटम बंब के बराबर किताब के तरकते हैं आप आप भीम सैनिक हैं बाबा साथ डुक्टर भीमराव अंबेड कर जी को भगवान वालमिकी को गुरू रविदास जी को गुरू कबीरदास जी को और हमारे तमाम महपुर्सों को अब मानते हैं फोलो करते हैं लेकिन बहन की आवाज उठाने में कोई कमी न रह जाए खामोस न हो जाईए आवाज एक रुदन आज भी दिल में है नेंद नहीं आ रही है पूरे तरह से नेंद नहीं आ रही है बार बार वो भेन आकर के पुकारती है कि भाई मुझे नहाई दिल हो मैंने करीब से महसूस किया इस केस को मैंने बारीकी से अध्यन किया इस केस का बारीकी से मैंने इस केस को देखा 14 सितंबर से लगातार आवाज उठा रहे हमारे हातरस के साथी है सबसे पहले एक पतरकार साथी है मेरे भाई उनको मैं सल्यूट करता हूँ और हातरस के तमाम साथी हमारी कुछ महिला हमारी बहने भी हैं जिन्होंने इस आवाज को उठाया मैं नाम लेना उचित नहीं समझूँगा क्योंकि बहुत सारे साथी देख रहे हैं मैं नाम लेना उचित नहीं समझूंगा, बस ये समस्ज लीजियेगा कि मैने भीम सैनिकों को तवज़ो रखते हुए, अपने भीम सैनिकों को तवज़ो रखते हुए मैंने इस बहन के आवाज उठाने के लिए आपका होसला अफजाई किया और जादा से जादा आवाज उठ पुलिस चे नहीं डरने की जुरुत है पुलिस चे डरना नहीं है वहां के यूपी के ADGP जो है वो प्रेस कॉंफरेंस करके हमें धमका रहे हैं ऐसा माजिक ततो हमें बता रहे हैं और ये भी कहते हैं कि विदिक करवाई की जाए बाहे मुझे गोली मार दे यूपी पुलिस मुझे गोली मार दे यूपी पुलिस मेरे ओपर कितने मुकदमे करते हम डरने वाले ने